छपरा के साहिल को अपने ही गांव के, अपने गांव के पड़ोसी एक लड़के से प्यार हो जाता है। दोनों का समलैंगिक संबंध शुरू होता है और इसके बाद अपने प्रेमी चंदन के साथ साहिल एक कदम उठाता है कि वो अपना लिंग परिवर्तन कराएगा, क्योंकि चंदन से उसको शादी करनी थी। दोनों में ये प्लानिंग होता है कि दोनों भागकर बाहर जाएंगे, उसके बाद साहिल अपना ऑपरेशन करवा लेगा और लड़का से लड़की बन जाएगा और इसके बाद दोनों साथ में जीने मरने की कस्में खाते हैं, कहते हैं कि आपस में परिणय सूत्र में बंध जाएंगे और साथ में जिएंगे मरेंगे। प्लान पे काम भी होता है, दोनों भागकर मुंबई चले जाते हैं। मुंबई में जाकर जो साहिल नाम का लड़का था वो अपना लिंग परिवर्तन करवा भी लेता है, लड़का से लड़की बन जाता है और नया नाम रिया रखता है। अब मुंबई में उसके बाद दोनों का प्यार चल रहा होता है। उधर जो रिया लड़की से लड़का से जो लड़की बना था, रिया नया नाम रखा था, वो फिल्मों में एल्बम में काम करने लगता है। भोजपुरी से हिंदी तक एल्बमों में वो बैकग्राउंड डांसर के रूप में या कभी लीड रोल में काम करता है, खूब पैसे कमाता है। लेकिन अब कहानी कुछ ऐसी है कि जिसके चलते साहिल लड़की बना था, साहिल से वो रिया बन गया था, अब वो शादी करने से इनकार कर रहा है। एक साल के अंदर में कुछ ऐसा माहौल बना, ऐसा कुछ घटना घटा है जिसके चलते वो शादी नहीं करना चाहता है और आगे जो साहिल है वो उसी के पीछे पागल है। लोग जो हैं जान रहे हैं, घर वालों को कुछ पता नहीं था। उनको जब पता चल रहा है कि उनका जो बेटा था जो मुंबई कमाने गया था वापस आता है तो वो लड़की बन चुका है। और इसी के बारे में पूरी कहानी आपको विस्तार से वीडियो में आगे सुनाएंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। छपरा जो सारण जिला है, छपरा इलाका है, वहीं पे एक आसपास में गांव है, नाम है इसुआपुर। और इसुआपुर का गांव का ये पूरा मामला है। इसुआपुर गांव का ही रहने वाला है ये साहिल, जो पहले साहिल सलीम इसका पूरा नाम है, जो पहले बैंड बाजा में काम करता था, लड़का था उस समय, और बैंड बाजा में बाजा बजाने का जो बैंड होता है, ढोल होता है, वो बजाने का काम इसका होता था। और वहीं से पैसा कमाकर ये अपने पूरे परिवार का भरण पोषण कर रहा था, मतलब कि अपने परिवार में कमाने वाला ये मुख्य आदमी था। अब इसके बाद होता क्या है कि जो इसुआपुर गांव है, पड़ोस में एक और गांव है, नाम है गौरा, और यहीं के रहने वाले एक चंदन नाम के लड़के से इसको प्यार हो जाता है। अब दोनों साहिल और चंदन में आपस में प्यार इतना गहरा हो जाता है कि दोनों प्लानिंग करने लगते हैं कि हम दोनों शादी करेंगे। दोनों का जो समलैंगिक संबंध था, आसपास के इलाके के किसी लोग को या परिवार वालों को पता तो नहीं था, लेकिन इन दोनों में इतनी गहरी दोस्ती हो गई थी या जो रिश्ता था इतना मजबूत हो गया था कि ये लोग आपस में प्लानिंग कर लेते हैं कि सबसे अलग जाकर हम लोग शादी कर लेंगे। इसके बाद जो चंदन नाम का लड़का था वो मुंबई में काम करता था, फिल्म इंडस्ट्री में काम करता था। मुंबई में वो स्पॉट बॉय का जो काम होता है, हीरो हीरोइन का जो अपना काम करते हैं, पर्सनल काम करवाते हैं, वही स्पॉट बॉय का काम करता था वो। और ये लोग प्लानिंग करते हैं कि अब हम लोग छपरा छोड़ेंगे और छपरा से भागकर हम लोग मुंबई चले जाएंगे। प्लान ऐसा होता भी है। ये घर पे जो शाहिल नाम का लड़का था वो कुछ बताता नहीं है, परिवार वालों को लगता है कि शायद कमाने के लिए जा रहा होगा और वो चंदन के साथ मुंबई चला जाता है।
मुंबई जाने के बाद सबसे पहले जैसा कि उनकी प्लानिंग होती है, ये लोग पैसा आपस में मिलाते हैं और उसके बाद मुंबई के ही एक हॉस्पिटल में जाकर जो Shahil था वो अपना लिंग परिवर्तन कराता है। इसके लिए वो ऑपरेशन करा लेता है और Shahil जो था वो अब ऑपरेशन कराकर लड़की बनता है और नया नाम रख लेता है रिया। यहाँ तक सब कुछ ठीक चल रहा था। अब चंदन जो उसका दोस्त था, जो उसका प्रेमी था, वो पहले से फिल्मों में काम करता था स्पॉट बॉय का, तो वो उसको नया नया काम दिलाने लगता है। लड़की बनकर, रिया बनकर वो जो Shahil था वो एल्बम में डांस करने लगता है, बैकग्राउंड डांसर का काम करने लगता है और जिससे उसकी खूब कमाई होती है। एक साल तक Shahil से जो रिया बना लड़की थी वो खूब कमाती है और खूब पैसा लाकर अपने प्रेमी चंदन को देती है। दोनों खूब मौज मस्ती करते हैं। लेकिन एक साल बाद जो चंदन था उसका मन अब, ये कहना है खुद Shahil से जो रिया बनी है उसका, कि उसका मन नहीं लगने लगा उसमें, रिया उसको पसंद आनी बंद हो गई। इसके बाद वो बहाना बनाता है कि तुम गांव जाओ और हम यहाँ से पैसा लेकर या तमाम तरीके से जो भी उसका सपना था वो बताकर उसको गांव भेज देता है। अब जब Shahil जो लड़की बन चुका था गांव आता है तो उसके परिवार वाले देखते हैं कि हमने तो यहाँ से लड़का भेजा था, वहाँ से लड़की बनकर आया। तो गांव वालों को और साथ साथ परिवार वालों को बिल्कुल विश्वास नहीं होता है। एक अलग जद्दोजहद शुरू होती है परिवार वालों से उसको अपनाने की, वो लोग अपनाने के लिए तैयार नहीं होते हैं। लेकिन Shahil इसमें अभी सफल होता, कैसे भी मनाने में वो सफल हुआ, लड़की बनकर ही, रिया बनकर ही वो रहने लगा और आसपास जो आर्केस्ट्रा और जो डांस कंपनियां थी उनमें काम करके वो अपना भरण पोषण करने लगा। वो चंदन से लगातार कांटेक्ट कर रहा था कि शायद वो आएगा और उसके बाद दोनों की शादी होगी, लेकिन पता चलता है कि चंदन वो इनकार कर दे रहा है, इसका कॉल इग्नोर करने लगा और बताता है कि हम शादी नहीं करेंगे, हमको कहीं और शादी करनी है। और तब से इन दोनों में एक अलग लड़ाई शुरू हुई है। जो आसपास के गांव वाले थे, जो गांव में सिस्टम होता है पंच, आसपास के लोगों को बुलाकर पंचायती होती है, तमाम तरीके से मान मनोबल होता है, लेकिन चंदन इससे शादी करने के लिए तैयार नहीं है। और जो रिया है, जो पहले Shahil हुआ करता था, वो कहती है कि मैंने इसी के चलते अपना लिंग परिवर्तन करा लिया, मैं लड़का हुआ करता था, अपना पहचान बदल कर मैं लड़की बन गई, तो शादी तो इसी से करेंगे। एक अलग जद्दोजहद शुरू हुआ। फिर उसके बाद जो आसपास के पंच थे, ये लोग पंचायती करते हैं कि Shahil और जो चंदन है वो अलग हो जाएंगे और बदले में चंदन पचास हज़ार रुपया और एक कट्ठा जमीन इसको देगा। लेकिन चंदन के परिवार वालों ने मात्र पैंतीस हज़ार रुपया Shahil को दिया है और जो एक कट्ठा जमीन देने की बात थी वो कुछ नहीं दे रहे हैं, वो लोग इनकार कर रहे हैं। और Shahil जो अब रिया बन चुका है, वो रिया के रूप में आसपास के जो आर्केस्ट्रा वाली कंपनियां हैं, वो डांस कंपनियां हैं, उनके साथ काम करता है, नाचता है और अपने परिवार का भरण पोषण कर रहा है। लेकिन उसको अभी भी विश्वास है कि वो चंदन से प्रेम करता है और एक दिन चंदन का मन बदल जाएगा और दोनों आपस में शादी कर लेंगे। और ये पूरी कहानी अभी Chhapra में साथ साथ जो सोशल मीडिया वाले चैनल्स हैं उन पर एकदम चर्चा का विषय बना हुआ है। खूब लोग मसाला ले लेकर इसको सुन रहे हैं और Shahil अपने प्रेमी चंदन का, जो रिया बन चुका है, रिया अपने प्रेमी चंदन का इंतजार कर रहा है। बाकी देखना है प्रेम है आगे क्या होता है, शायद उसका मन बदले ना बदले। आप लोग इस अनोखे प्रेम कहानी के ऊपर क्या कहना चाहेंगे, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।